हिंद भारत, आपकी अपनी आवाज।
नमस्कार, मैं योगेश शर्मा। शोपियां मुठभेड़ में सतना के 26 वर्षीय कर्णवीर सिंह राजपूत शहीद हो गए। कर्णवीर सिंह राजपूत 21 आरआर रेजिमेंट के जवान थे। 2017 में वो सेना में भर्ती हुए थे। उनके पिता रवि सिंह उसी साल सेना में सूबेदार पद से रिटायर हुए थे। 20 अक्टूबर को कर्णवीर सिंह राजपूत का बर्थडे था। परिवार के लोगों को इसी दिन शहीद होने की खबर मिली। खबर सुनते ही मां बेसुध हो गई। उनकी चीख पुकार से लोगों का कलेजा फटा जा रहा था। मोहल्ले के लोग उन्हें ढाढ़स बांधने पहुंचे। जवान बेटे ने देश के लिए birthday के दिन अपनी जान कुर्बान कर दी। जहां इस दुखद खबर के बाद उतेली स्थित घर पर उनके कोहराम मच गया। मां को यकीन करना मुश्किल हो गया। बस वो रोई रोई जा रही थी। रोते रोते वो बोल भी नहीं पा रही थी। बता दें कि हर दिन मां बेटे की बात होती थी। अब ढांढस देने वाली महिलाओं से यही कह रही हैं कि किसका फोन उठाएंगे। हालत ऐसी हो गई कि वो पानी भी नहीं पी पा रही हैं। वहीं शहीद कर्णवीर सिंह राजपूत के पिता भी सेना में थे। 2017 में रवि कुमार सिंह सेना से रिटायर हुए थे। इसी साल कर्णवीर सिंह राजपूत सेना में भर्ती हुए थे। उन्होंने बताया कि घटना सुबह साढ़े आठ बजे की है, जहां रोड ब्लॉक में उनकी ड्यूटी थी। एक गाड़ी आई तो उसने रोका। इसके बाद कार सवार लोगों ने फायर खोल दिया, उसमें वो घायल हो गए। कर्णवीर सिंह राजपूत ने भी दो आतंकियों को ढेर किया है। जन्मदिन के दिन उसने शहादत दी है। देश के लिए उसकी शहादत पर उन्हें गर्व है। बता दें कि madhya pradesh के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस महीने जम्मू कश्मीर के शोपियां में आतंकी विरोधी अभियान के दौरान शहीद हुए सिपाही कर्णवीर सिंह को अंतिम सम्मान दिया। जहां सीएम शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि हम उनके जैसा पुत्र पाकर धन्य हैं। कर्णवीर सिंह को सतना में श्रद्धांजलि देते हुए सीएम शिवराज सिंह ने कहा कि परिवार को एक करोड़ रुपए की सम्मान निधि भेंट की जाएगी, साथ ही उनके भाई को शासकीय सेवा में रखा जाएगा। सीएम शिवराज ने ऐलान किया कि गांव में कर्णवीर सिंह की एक मूर्ति भी लगवाई जाएगी और शासकीय संस्थाएं भी उनके नाम पर होंगी। फिलहाल के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें हिंद भारत के साथ।
देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें Hind Bharat. लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।